Everyone, welcome back. I hope आप लोग सभी बेहतर होंगे, खुशहाल होंगे और मज़े में होंगे। हम लोग भी सभी बेहतर हैं, खुशहाल हैं और मज़े में हैं। और ना विंटर काफ़ी अच्छे तरीके से इंजॉय कर रहे हैं, आप लोग भी अच्छे तरीके से इंजॉय कर रहे होंगे। तो बस विंटर में तो ये होता है ना कि अच्छा अच्छा खाना पकाना और बस इंजॉय करना। तो बस यही हमारा भी चल रहा है। पर हाँ कि ना सर्दियाँ आते ही काम करने का मन नहीं होता है, जैसे कि झाड़ू, बर्तन, पोछा वगैरह। बस ऐसा लगता है कि ना रजाई में बैठे रहो और बस खाने को मिलता रहे। <laughs> तो ना ये सबका ही हाल है और कुछ मेरा भी ऐसा ही है। बट जब करेंगे नहीं तो खाने को मिलेगा कैसे। तो चलें मैं अपने ब्लॉग की स्टार्टिंग करती हूँ और आज का ब्लॉग ना बहुत ही इंटरेस्टिंग सा होने वाला है। आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा और ना कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि आप लोगों को मेरा ब्लॉग कैसा लगा। तो यहाँ ना मेरा जो ब्रेकफास्ट वगैरह था और घर की जो आधी से ज़्यादा जो क्लीनिंग थी ना तो वो मैं अपनी कर चुकी थी। तो फिर ना यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग की थी अपनी लंच की प्रिपरेशन से। तो यहाँ मैं बना रही हूँ कोफ्ते, तो जो कि मीट के जो कोफ्ते बनते हैं ना तो वही, तो उसके लिए ना मैंने गोश्त को अच्छे से ग्राइंड कर लिया था और उसी के साथ ही ना जो थोड़े भुने हुए चने होते हैं ना तो उनको भी मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। साथ में हरी मिर्ची और प्याज को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। तो इसी तरह से बस आप लोग भी कर लीजिए। और इसमें फिर आपको ऐड करना है थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा गरम मसाला। अगर आपके पास ना ग्रीन चिली कम थी तो आप इसमें थोड़ी रेड चिली भी ऐड कर सकते हैं। और बस सारी चीज़ों को अच्छे से आपको मिक्स करना है और उसके बाद इस तरह गोले गोल मतलब छोटे छोटे से कोफ्ते आपको अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बना लेने हैं। इसी के साथ ही ना मैंने ये देखें ग्रेवी भी अपनी बना के तैयार कर ली है, जैसे कि ना लहसुन, प्याज, अदरक, खसखस और गरी है इसमें। तो ये सारी चीज़ें ही ना मैंने एक साथ ही ग्राइंड कर ली थी। आप चाहें तो खसखस और गरी जो होती है तो उसको आप अलग ग्राइंड कर सकते हैं और लहसुन, अदरक और प्याज को आप अलग ग्राइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने फिर उसके बाद ऑयल डाला है कढ़ाई में और जो भी जितने भी मेरे कोफ्ते थे ना तो उनको मैं अच्छे से यहाँ पे फ्राई कर लूँगी। तो अपने तेल के अकॉर्डिंग जितना भी आप डाल सकें उतने डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने हाफ़ हाफ़ करके दो बार में सारे ही अपने जो कोफ्ते थे ना तो उनको मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। और उसके बाद मैंने इसमें ना मसाला ऐड कर दिया था। तो जितने भी कोफ्ते थे वो सारे फ्राई करके मैंने यहाँ पे निकाल लिए हैं और फिर उसके बाद डाल दिया था जो भी मिक्सी जार में मेरा जो मसाला था वो मैंने ऐड कर दिया है। इसके साथ ही ना फिर मैं यहाँ पे डाल दूँगी जो भी dailyroutine के हमारे मसाले होते हैं ना तो वो मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी। जैसे कि हल्दी, धनिया, मिर्ची पाउडर, ये सारी चीज़ें, नमक वगैरह मैं ऐड करके इसको मसाले को ना अच्छे से भून लूँगी।
तो ना आ, कुछ मसाले मेरे जार में कम हो गए थे, यानी कि ख़त्म हो गए थे, तो बस मैं उन्हें यहीं के यहीं ना फिल कर लूँगी। तो ना कुछ ऐसा होता है कि किचन के काम जो हम लोगों के होते हैं वो अगर हम लोग पेंडिंग में डाल दें तो वो ना पड़े ही रहते हैं। और आजकल तो आप लोग देख ही रहे हैं कि विंटर्स में दिन कितने छोटे होते हैं कि काम में ही ना सारा दिन चला जाता है। तो बस कोशिश करिए कि हाथ के हाथ ही जो भी काम आपके, आपको मतलब मिलता है तो आप उसको ना ये मत सोचिए कि चलें फिर कर लेंगे, नहीं, आप ना उसको तुरंत के तुरंत ही करने की कोशिश करिए। जैसे कि आप अगर किचन में काम कर रहे हैं और कोई भी जार वगैरह है आपका, जैसे चीनी, चाय पत्ती है, मसाले वगैरह का जार जो कि आपको फिल करना है, तो आप किचन में तो हैं ही हैं, तो ना आप उसको उसी वक्त ही फिल करके रख दीजिए। आपने खाना बनाया, खाना बनाने के बाद जो भी जार वगैरह होते हैं तो आटे के या आ, हमारे ना गंदे हाथ वगैरह लग जाते हैं, तो ना आप उसको भी तुरंत ही एक वाइप्स लगा के जो उनकी जगह है वहाँ रख दीजिए। तो इससे ना ऐसा होगा कि जो बाद में आपकी जो एकदम से मेहनत पड़ेगी ना किचन क्लीन करने की या साफ़ करने की, तो वो ना आप पे एकदम से मेहनत कोई नहीं आने वाली है। तो बस किचन में यानी कि आप जिस जगह है ना उस जगह कोशिश करिए कि वहाँ का वो काम आप करते जाएं। तो बस इसी तरह से ना मैं करती हूँ। तो यकीन माने मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता है कि अरे विंटर है और मतलब मन नहीं हो रहा है काम करने का, बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होता। और साथ के साथ ही ना मैं कोशिश करती हूँ कि अपनी सब्ज़ी वगैरह की प्रिपरेशन कर दूँ और उसी के साथ ही मैं जो बीच बीच में पंद्रह से बीस मिनट मुझे मिलती है ना, तो उसमें मैं क्लीनिंग करने की कोशिश करती हूँ। तो ये देखें बातों ही बातों में मेरे यहाँ पे कोफ्ते कितने बढ़िया तरीके से बन के तैयार हुए हैं। साथ में मैंने अपनी चपाती भी बना ली और आप लोग देख ही सकते हैं कि किचन को भी ना मैंने बिल्कुल हैंड टू हैंड एकदम क्लीन कर दिया है। ऐसा ना मैंने आप लोग के साथ पिछले ब्लॉग में काफ़ी दफ़ा शेयर किया है कि मैं सब्ज़ी बनाते में ही जो सब्ज़ी को पकने में टाइम लगता है ना, तो उसी वक्त में मैं अपने आटे को लगा के रख लेती हूँ। और खाना बनाने के तुरंत बाद ही मेरा काम होता है कि किचन में तुरंत ही एक वाइप्स वगैरह लगा देना। तो बस जिस तरह से मैंने आपको चपाती दिखाई तो आपने किचन देखी थी ना, एकदम से मैंने नीट एंड क्लीन कर दी है। और उसी के साथ ही ना फिर मैं यहाँ पे आ गई थी तुरंत, हस्बैंड को आने में टाइम था थोड़ा, तो उन्हें उन्होंने बोल दिया था फ़ोन पे कि मुझे थोड़ा टाइम लगेगा, तो तब तक ना मैंने अपना कोई भी टाइम वेस्ट नहीं किया और तुरंत ही ना मैं अपने कपड़े वॉशिंग मशीन से निकाल के कपड़ों का पानी निकालने के लिए बैठ गई थी। तो ऐसा होता है कि जिस वक्त ना कपड़े ज़्यादा होते हैं तो मुझे वॉशिंग मशीन में पानी निकालना अच्छा नहीं लगता है, तो मैं ना खुद से ही कपड़ों का जो पानी होता है वो निकाल लेती हूँ। और तो सारे कपड़ों का पानी निकालने के बाद फिर मैंने यहाँ पे कपड़ों को डाल दिया था मशीन में सूखने के लिए।
और इस टाइम पे ना धूप वगैरह काफ़ी कम निकल रही है। तो ना मैं कपड़ों को ही वॉशिंग मशीन में दो बार अच्छे से आ, मतलब सुखा लेती हूँ, ड्राई कर लेती हूँ। और उसके बाद फिर जैसे अगर धूप वगैरह निकलती है तो तो छत पे फैला दिया डोरी पे, और नहीं तो ना मैं अंदर कमरे में ही अच्छे से फैला के और पंखा चला देती हूँ, जिससे कि ना कपड़े वगैरह मेरे अच्छे से सूख जाएँ। तो ये देखें कपड़ों का भी जो काम था वो सारा मेरा हो गया है। और इसी के साथ ही ना फिर जो मेरे बर्तन थे ना तो मॉर्निंग में मैं नहीं लगा पाई थी। तो दानीन है ना छोटी, तो उसके चक्कर में कभी कभी ऐसा होता है कि काम थोड़ा इधर का उधर हो जाता है। तो बस यहाँ पे ना मैं अपने सारे जो भी बर्तन हैं वो मैं बर्तनों को उन्हें उन्हीं की जगह पर लगा दूँगी। और जैसा कि मैंने बनाया बताया आप लोगों को कि खाना वगैरह तो मैं अपना बना ही चुकी हूँ। तो बस यहाँ पे ना फिर मैं अपनी जो चपाती वगैरह भी मेरी पूरी बन के तैयार थी, तो किचन में जो भी मेरे गंदे बर्तन हैं तो मैं उन्हें इकट्ठा कर लूँगी तुरंत ही। और साथ ही ना मैं यहीं के यहीं सारे बर्तनों को वॉश करके भी रख दूँगी। ये सारा काम ना मेरा बारह बजे तक लगभग खाना वगैरह बन के मेरा तैयार हो चुका था। तो विंटर्स में ना आज मतलब धूप निकल आई है और वैसे तो यकीन माने कि बिल्कुल भी धूप नहीं निकल रही है। और मेरी भी जो भी सारा काम था, घर की क्लीनिंग वगैरह थी, डस्टिंग थी, कपड़े वगैरह वॉश करना, खाना बनाना, तो इतने सारे टाइम में इतना सारा काम मैंने अपना बिल्कुल एकदम फ्री कर लिया था। और बस ये मेरा लास्ट काम रहता है जो कि मैं खाना बनाने के बाद जो भी बर्तन वगैरह होते हैं ना तो मैं उन्हें तुरंत ही जैसे सब्ज़ी वगैरह हुई तो उसे दूसरे बर्तन में पलट दिया। और जो रोटी वगैरह बनाने का आटा जो मतलब गुनता है ना तो वो सारे बर्तन ही मैं इसी वक्त पे ही वॉश करके रख देती हूँ। फिर इसके बाद ना जो हमारे मतलब खाने के बर्तन होते हैं जैसे कि कटोरी, प्याली, प्लेट वगैरह जो भी हुई, तो वो मैं ना तुरंत के तुरंत ही वॉश करके इसी टाइम पे यानी कि खाने के जस्ट बाद ही रख देती हूँ। ना ऐसा होता है कि विंटर्स में हमारा काम करने का मन नहीं होता और अगर हम लोग एक बार काम करने लगे तो तो कर जाते हैं सारा काम, और अगर वही ना हम लोग ये सोचें कि ठंड लग रही है दस से पंद्रह मिनट बैठ लें या धूप ले लें, तो फिर ना बिल्कुल भी मन नहीं होता है। तो मैं तो कोशिश करती हूँ कि एक बार में ही अपना जो भी है सारा काम निपटा दूँ तुरंत के तुरंत ही। और दानी ना मेरी लगभग घंटे भर की नैप ले लेती है, तो उस टाइम में मुझे काफ़ी ही मतलब टाइम मिल जाता है। तो मैं बहुत जल्दी जल्दी मतलब अपना टाइमर सेट करके और कोशिश करती हूँ कि मुझे इतने टाइम में इतना काम अपना निपटा देना है। तो बस देखें यहाँ पे मेरे फटाफट से बर्तन वगैरह भी वॉश हुए जा रहे हैं और बाकी की ना मेरी क्लीनिंग वगैरह जो थी वो सारी हो गई है। बस जो हमारे एक या दो काम बचे हैं तो बस मैं उनको भी जल्दी से जल्दी निपटा लूँगी। और उसके बाद ना फिर मैं बर्तन वगैरह वॉश करके उठी ही थी तो तभी ना हस्बैंड आ गए थे मेरे, तो फिर हम लोगों ने खा लिया था खाना। तो बस इस तरह से ना मेरा विंटर का रूटीन जो है वो चलता है। तो कभी-कभी तो मैं काफ़ी जल्दी ही यानी कि 10 से 11 बजे तक अपने सारे जो काम होते हैं ना वो निपटा लेती हूँ।
और कभी कभी ना मुझे बारह का टाइम या बारह से एक का टाइम हो जाता है। तो ये टाइम ना जो मेरा जाता है वो डिपेंड करता है बच्चों पर। तो बच्चे यानी कि मीरा जिस तरह से अपनी फरमाइश करता है कि आज ब्रेकफास्ट में ये नहीं, ये चाहिए या फिर लंच में आज ये बनाओ तो बस उसके अकॉर्डिंग ना कुछ इस तरह से मेरा टाइम चला जाता है और दानीन है। तो वो ना ज़िद करती है कि बस मेरे पास बैठी रहो गोदी में लेकर। तो मेरा मतलब टाइम इसी तरह से बच्चों में चला जाता है और बच्चे छोटे छोटे हैं तो बस भाई उनकी ज़िद करना तो पूरा हमारा काम है ही है। माँ हैं हम तो बच्चों को नहीं देखेंगे तो फिर क्या फ़ायदा ऐसे काम से। तो काम के साथ साथ ना बच्चों को भी देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, साथ में उनके साथ टाइम स्पेंड करना वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए बर्तन वगैरह मेरे सारे वॉश हो गए और साथ ही मैंने ना यहाँ पे झाड़ू से इतना बीच धो भी दिया क्योंकि बर्तन वगैरह धुलते हैं तो हल्की फुल्की चिकनाई वगैरह जो होती है ना वो आ जाती है। और ये जो गैलरी है ना तो वो मैं कोशिश करती हूँ कि इसको मैं सबसे लास्ट में धोऊँ क्योंकि ऐसा होता है ना कि विंटर चल रही है तो आ, मतलब आना जाना लगा रहता है तो ये ना सूख नहीं पाती है। तो मैं सारा जो भी काम होता है ना उसके बाद इस गैलरी को वॉश कर देती हूँ। तो आराम से अच्छे से सूख जाती है और हम लोग जैसे धूप ना निकले तो अंदर बैठे रहते हैं और अगर धूप निकल आए ना तो बाहर बैठते हैं। तो देखना आज तो धूप निकल आई है और दानीन, मीराब ये ना सारे लोग ही कितने मज़े से एक दूसरे से खेल रहे हैं। तो यहाँ पे ना मैं भी अपने कपड़े वगैरह जो वॉश किए थे, निकाल लिए थे सुखाने के बाद। तो बस यहाँ पे ना मैं अपने कपड़े वगैरह फैला दूँगी और इसी के साथ ही ना फिर यहाँ पे भी मैंने मैंने भी मतलब बैठ के अच्छे से अपना टाइम स्पेंड किया था और धूप ली थी। खाना वगैरह भी खा के फ्री हो गए थे अच्छे से तो बस यहाँ तो मेरे को कुछ करना नहीं था और लास्ट काम था मेरे कपड़े फैलाने का। तो वो ना मीरा मेरे साथ आ गया था तो वो बोलने लगा कि मम्मा मैं आपके साथ कपड़े फैलाऊँगा। तो बस वो मुझे एक एक करके देता जा रहा था और उसी के साथ ना मैं कपड़े फैलाती जा रही थी। तो माशाल्लाह से अब दानीन की तबीयत में ना काफ़ी सुधार हो गया है और अब तो बेहतर है वो। लेकिन धूप वगैरह नहीं निकलती है ना तो बस उसको मुझे मतलब आग वगैरह जला के घर में अंदर रखना पड़ता है और धूप निकल आती है ना तो बस मैं यहाँ पे ना रूम के बाहर ही मैट वगैरह बिछा के हम सारे लोग ही बैठे रहते हैं। और ये देखिए आप लोग देख ही रहे हैं कि मीरा पहले से पहले खड़ा हो गया था कि मैं आपके साथ मम्मा कपड़े मतलब मैं आपको कपड़े देता जाऊँगा और आप ना कपड़े फैलाती जाओ। तो बस उसको आ भी नहीं रहे थे, बट उल्टे सीधे जैसा उसका मन हो रहा था वैसे वो अपने कपड़े डालता जा रहा था मतलब मेरी हेल्प करवाता जा रहा था। तो यही बहुत है कि ना हमारे छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं वो सीखते हैं हमें देख कर के हाँ क्या करना है, कैसे करना है या मम्मा किस तरह से काम कर रही हैं। तो इसके बाद ना फिर मैंने कोई भी शूट नहीं किया था और ये फिर मैंने शूट किया है ला, लास्ट यानी कि नाइट में। यहाँ ना आज डिनर में मैं बना रही थी आलू की टिक्की। हस्बैंड ने बोल दिया था पहले से ही कि आज ना आलू की टिक्की खाने का मन है और मीरा भी जिद करने लगा था।
कि मम्मा आलू की टिक्की बनाओ, आलू की टिक्की खाएँगे। तो बस यहाँ पे ना मैंने आलू की टिक्की बना ली थी, पूरी प्रिपरेशन कर ली थी, बस इन्हें मैं यहाँ पे फ्राई कर रही थी। तो आप लोग बताइएगा किसी नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग के साथ आलू की टिक्की और जो मीठी चटनी यानी कि सौंठ होती है उसकी फुल रेसिपी नेक्स्ट ब्लॉग में मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और ना कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा कि आप लोगों को मेरा ब्लॉग कैसा लगा और आप लोगों को मतलब अच्छा लगता है या नहीं लगता है, या आप लोग अपनी पसंद से कोई ब्लॉग बनवाना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएँ मुझे कि मैं किस तरह से अपना रूटीन आप लोग के साथ शेयर करूँ। तो देखिए यहाँ पे ना टिक्कियाँ वगैरह मेरी अच्छे से सिक गई थी, एकदम क्रंची वाली। तो बस यहाँ पे मैं इनको कट करके और अच्छे से एक प्लेट लगा दूँगी। इसके लिए ना मैंने पहले से ही हरी मटर जो होती है ना वो मैंने बॉईल करके रख ली थी। साथ में थोड़ी सी सैलेड यानी कि प्याज वगैरह मैंने कट करके रख ली थी, मसाला बना के रख लिया था और मीठी चटनी भी। तो जो था ना वो मेरी पूरी प्रिपरेशन एकदम बिल्कुल तैयार हो चुकी थी। तो बस यहाँ पे ना मैंने ये प्लेट लगा दी है और ये प्लेट ना जाएगी सबसे पहले मेरे दादाजी के लिए। तो जो भी मैं खाना वगैरह बनाती हूँ ना तो कोशिश करती हूँ कि सबसे पहले दादाजी को देकर आऊँ और उसके बाद ना फिर हम लोग एंजॉय करते हैं। तो उसके बाद फिर दूसरी प्लेट लगाई, वो दी थी मीराब को। तो ये देखें मीराब खा के बोल रहा था कि मम्मा बहुत ही टेस्टी बनी है, बढ़िया बनी है।
कैसी लगी मीरा आप खाने में?
बहुत अच्छी लगी मम्मा।
बस कुछ इस तरह से था मेरे आज के ब्लॉग का एंड। और बताइएगा कि आप लोगों को दो बच्चों के साथ का मेरा रूटीन और मेरा ब्लॉग कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।